ज्यादा चांसे तो इंडिया के हैं, क्योंकि वो फुल तयारी कर गया है, अब इस देखा, आप मैं IPL देखा है, MPT 20 की बहुत ज्यादा बेदर तयारी है, और हमारी जो टीम अभी तो प्रोग्रेसी हो रही है, कि किसको किलाना है, किसको किलाना है, किपर के इशू आ रहे हैं जितने चांसे जीर हैं, मेरे साब से पाकिस्तान से फिफ्टीन परसन्च शांस है, अब इया को दूoplesगा सेवैनटी परसन्ट, पाकीस्तान को थार्टी परसन्ट, जो टेखने या ऑन्डिया बहुत स्टान्ट, इस दिखेज है में पाकिस्टान को कितना परसन्ट जग पर पाकिस्टान वर्सिस इंडिया के वह भी किर्कित के मैंदान में आए कौनु सी तीम की जारे स्ट्रोंग है किस टीम के जारा चांस हैplain से विन करेगी आईए जानते इस वीडियो नो जून नो जून को बडह टाकरा होने वाले पाकिस्टान वर्सिस रिडा का क्या किस टीम के जारा चांस है में जीतने के अभी तो पाकिसान की जो कंडिशन देखी जा रही है पिछली सीरीजों में भी पाकिसान का तो मुराल डाउन हुआ है अभी जो इंडिया की चांस जादा लग रहे हैं इंडिया को कितने परसंट दे होगे और पाकिस्तान को पाकिस्तान की जारे इंडिया की इस टाइम दोनों की बहुत अच्छी है मगर पाकिस्तान के पाद इतने अच्छी नहीं मगर इंडिया जाद अच्छे है और आलरूंडर के टेगरी में आते हैं जैसे के जड़ेजा हो गया वह पुल्दीब को जरूर खिलाएंगे और मैच अ अगर इंडिया टास जीटा दोनों टीम में बहुत अच्छी है 50-50 प्रस्टेंट एज दोनों की और यह एक अच्छा मैच होगा और ज्यादा चांसे तो इंडिया के हैं क्योंकि वो फुल तयारी करके आए मैं अभी देखा आप में आइपियल देखा हैं की टी-20 की बहुत ज समझी नहीं आ रही है खेलना किसने तो जब हम टीम अभी तक सेटी नहीं कर पाया है तो पिर जितना तो बहुत दूर की बात है तो भी एक प्रोफेशनल टीम इंडिया जो के ऑस्टेलिया के बाद सेकेंड नमबर पर आती है वर्ल्ड के अंदर जिनके किरकेट समयल्य है व तो पाकिस्तान से 15% चांस है पाकिस्तान के टीम से आप उतमीन हो जो टीम को ले कर गिये है वो लोग हाँ यही टीम है पाकिस्तान की पीन-चार साल से लड़कों फिला जा रहा तो इसी टीम को लेकर जाना ज्यादा बेतर था अभी कोई दूसरी चेंजिंग नहीं करने चा जाल गए तो कुछ कह सकते हैं बॉलिंग में हमारे पास फास बॉलर अच्छे हैं स्पिनर थोड़े हमारे शदाव वगेरे पिट रहे हैं फास बॉलर में हमारे पास मौम्मद आमेरे शाहिंशा अफरीदी है जिस तरह न्यू यू यॉर्क में स्विंग हो रहा है आप तो कि ichi क Él wapi अब यह तो देखो 50 50 आइंडीय में ज्याद tangi चूट पाकिस्तानियों को आदब हैए लेकिं जब ईंडिया तो आ हम टेच्भ क ने पीछे इंडिया इनृक desapareечение को हो सपोर्ट पाकिस्तानी और कर वह वां इंडिया का येंडिया की बैटिंग मॉल्ण आफिस तो अभी जैसे अपना सारे मैच्च नियुक्त टेखा जाए तो इंडिया ऩ्च्वार्व्ध लेकिन मैं ऐजा पाकिस्तानी तो पाकिस्तान को सपोर्ट करूऊंगा इंडिया का य है इंडिया कीअ बै पाकिस्तान के लिहाज से इंडिया को कितना परसंट देगा और पाकिस्तान को मैं इंडिया को दूंगा 70 परसंट और पाकिस्तान को 30 परसंट अपना इमाद वसीम का होना जरूरी है इमाद वसीम का वो मेरे ख्याल में इंजर्ड है वो पहला मैच नहीं खेला मेरे ख्याल में इसके पास एक और प्ले में गेंड कर लेता है अच्छी करता है तो इमाद वसीम को होना जरूरी है तो हम इंशालला पकड़ लेंगे इंडिया के खिलाप चलना तो चाहिए हमारे दिली खौाहिश है कि वो चले पूरा वर्ल्ड कप में सबसे जाधा स्कोर करें कि यह जो विराट को लिए तोड़ा पस्ते वाला वेता है इतना स्ट्रेय होगे खिलेंगे दो हमारे कीप ले अगर यह तो खड़े हो गए ना बेर सुरन भी करेंगे ना उडिया को मिशालला पकड़ लेंगे पिज जो है बोलर्स के फेवर में जा रही है सबसे पहली बात तो टॉस लेकिन बहुत इंडिया को ऐसी हमारी बॉलिंग है जो करते हैं वो टोस पर करेंगा बाकी देखेंगे पाकिसान से अंडिया को वो भी एक बाइचांस था इस बार दस विक्तों से हरा पाएंगे बहुत मिश्किल है लेकिन हमारी तो उमीद तो है उमीद पे दुनिया काई म प्रिप्टी परसंट दोनों के पास लेकिन पाक्सानी ऊने के नातर पाक्सान को सफोर्ट करेंगे पाक्सान के बाद जो बॉल्लिंग दाइने उपर इंडिया के पास नहीं और बॉल बॉलिंग पिच्छ भी मज़ए की बाद मौमत अमेर वरसेज विराट ने मुकाबला कै आफरीदी है नसीम शाह है तो यह मेरे साफ से परफॉर्म करेंगे पिछ तेज है मौमद आमिर के बाद स्विंग है लेकिन पेस्ट थोड़ी सी कम हो गई है यह एक एक्सपिरियंस बॉलर है कोली के साथ तो खेर कंपर नहीं कर सकते हैं कोली तो खोली है लेकिन देखे कोली औ पाकिस्तान की बॉलिंग बहुत अच्छी है और इंडिया की बैटिंग है अगर इंडिया चेस करता है तो फिर उसका चांस बढ़ जाता है अगर इंडिया पहले खेलता है तो वहसले में आ सकता है अगर देखा जाए मिडर ओडर में हमेशा पाकिस्तान के लिए जो है मुश्किलाद रहती है इस साल भी चेंजिस होती जा रही है कभी उस्मान को ले रहे कभी आजम खान को कभी फखर को उच्छोते पे खिला रहे तो क्या लगते है किस कंबिनेशन के साथ जाने चाहिए पाकिसतान को और फाकर फखर कर वाना चाहिए वटवन आजलआ कंट Oh जी बाद में चेस करें वो जादा बेतर है उसके लिए तोस पर डिपेंड करता है जो टॉस जीतेगा वो मैं जीतेगा तो वैसे बाइपेश तो एंडिया जादा स्ट्रोंग लेकि नहीं था पाकिस्तानी में आपनी टीम को सपोर्ट करूंगा इंशाहला आपकिस्तान जीते पाकिस्तान को कितना परसंट देगो इंडिया को मैं पाकिस्तान को 40 परसंट दूँगा इंडिया को 60 परसंट दूँगा पूरी दुनिया को पता है कि पाकिस्तान और इंडिया को बहुत अच्छी है लेकिन जहां पर इंडिया की बात आ जाती है तो इंडिया वैसे बहुत इंडिया मैंडिल त॓र पे स्टों आप सेओर बहूत अच्छी ये अंडिया की टीम हमारी टीम हमेशेटा पीछे रहाटी किया घ्राइश है पाकिस्थान को जो पूसर्डेव into गोंरें मैं इंडिया को कितना परसंट देगो और पाकिस्तान को 60-40 है 60 इंडिया और 40 बाकिस्तान है हमारी तो कौम है पाकिस्तानी है हम दुआ करेंगे पाकिस्तानी की ते बैसिकली तो इंडिया की टीम बहुत बढ़ी है देखा जाए पाकिस्तान को कितना परसंट देगो और इंडिया आगे देखाएं माशाला तो किसे वाह्त नध debi नहीं को टूड़ेगा एंडिया में तूड़ सकते हैं पाकिसान भी की वर्सेस विराट कोली मुकाबला कैसा होगा आशाला दोनों लेजंड्स ठीलिए रहे हैं विराट विराट है आमिर आमिर विराड कोली के विकेट जल्दी लिनी चाहिए। अगर विराड कोभी कड़ा हो जाते तो इस्कोर star बहुत अच्छा कहलता है उसका सितारा भी बाया 12 अबी पाकिससान के खिलाब हम तो बोलते इसके वराडा आउट जो पाकिसान पे भावी हो सकते हैं, जब तक विराट खड़ा रहेगा, तो हो सकता है, उसके साथ खड़े होने से के दूसरे पीलियर भी रन कर जाते हैं, पर देखा जाए तो इंडिया की टीम बहुत बड़ी है, लेकिन हमारे बट्समें इस चम फॉर्म में हैं, जैसे के बा पाकिसान को बेट nग करना चाहिए, तो जीत पाकिसान को बैट्टिंग करनी कुथ है, तो इसलिए इन्शालला हमारी टीम बहुत अच्या परकॉम्श करें भी वर्पाम्ड आमिर म covenant मुकाबला कैसे होगा, जीन मुली को पहले भी आम शनला इस दख्वागा हम इन रावर व पर पाकिस्तान कहा है इंडिया इस फेविट थे क्यूंके बहुत अच्छा अच्छा कॉम पूरा नहीं है लेकिन इन्टेली स्वाग इंडिया